आज आप दोस्ते के साथ शेयर करने जा रहा हो, High Quality Hair PNG, Hair PhD and Hair Brushes Bundle, इस Bundle में आपको सारी की सारी High Quality Realistic Hair में जाएगा, इस पैक बहुती हैं, बहुती हैल्प करेगा, बहुती हैल्पूल रिसूर्स है, आप इस पैक को देख लो, इस सारी के सारी PNG, PhD और ब्राशन्स देखने के बाद आपको यह पसंद आये तो ज़रूर डाउनलोट कर लेना, डाउनलोट करने के बाद इस टाइप का एक जीप फाइल आपको मिल जाएगा, जीप फाइल में एक पास्वार्ट डाल दिया है, इस पास्वार्ट पाने के लिए और सारी के सारी PNG, PhD और ब्राशन्स देखने के लिए इस वीडियो आपको पूरा ही देखना होगा, मैं हूँ बेलाल, आप देख रहे होँ, एडिटर बेलाल, यूट्यूब चैनल, आप मेरे चैनल के उपर नए है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लाना, क्योंकि इस चैनल पर क्वालिटी वीडियो की साथ बिशुवास भी मिलते हैं, तो चलिए देखते हैं, इस Hair, PNG, PhD और ब्राशेस क्या है, डाउनलोट करने के बाद आपको इस टाइप का एक जीप फाइल मिल जाएगा, जीप फाइल को एक स्ट्राक करने के बाद इस टाइप का एक फोल्डर मिल जाएगा, फोल्डर के अंदर जब आप प्रेस करेगी, ओपन करेगी, यहाँ पर एक ब्राशेस यहां पर देख लिजिए, यह fully high quality और realistic hair png image है, यह especially woman के लिए है, इसके बाद यहां पर आपको मिल जाएगा phd5, यह सारी आपको दिखा दोँगा, इसके बाद आपको मिल जाएगा यह hair png, इसके बाद आपको यहां पर short hair png मिल जाएगा, यह fully realistic है, इसके बाद यहां पर और एक मिल जाएगा, यह ही, इस file को phd में ही मिल जाएगा, इस png file को आप यूज़ करके, इस type का एक model यूज़ करके image manipulation कर सकते हैं, इसके बाद यहां पर और एक मिल जाएगा, 6 hair png different color में, यहां पर 6 png में है, और different color भी है, इसके बाद यहां पर एक png इसके बाद आपको मिलता है ये Hair PNG, इसके बाद यहाँ पर और एक मिलता है, और एक Hair PNG मिलता है, ये दूनों ही same hair है, but a different color है, ठीक है? ये fully realistic में आपको मिल जाएगा, इसके बाद देखते हैं, ये PhD फाइल, प्रोटोशोप में open कर लेना, open करने के बाद आपको यहाँ पर font and back, देखने को मिल जाएगा, चलिए देखते हैं, ये password किया है, जास्ट आपको इस फाइल में right click कर देना, right click करने के बाद, extract file के उपर click कर देना, click करने के बाद, यहाँ पर okay button के उपर click कर देना, click करने के बाद, यहाँ पर आपको लेकना, e, b, 15, इसके बाद, here, is, a, i, r, here इसके बाद, आपको यहाँ पर okay button के उपर press कर देना, just आपको यह extract हो जाएगा, इस folder में, यह font है, font आपको image की, पहले image की font में आपको use करना, इसके बाद back में यह use करना, middle में आपको model रख देना, इसके बाद देखते हैं, और एक phd, इस phd में आपको 7 hair मिल जाएगा, इस hair आपको यहाँ पर देख लिजिए, 7 different color है, same hair पर different color है, इसके बाद देखते हैं, यहाँ पर और एक hair है, इस hair को यहाँ पर middle में model को रख देना, टेक है, यह देख लिजिए, यहाँ पर model को आप रख देजिए, यह same hair आपको मिल जाएगा, इसके बाद यहाँ पर और एक PhD है, यह PhD है, यह fully realistic में आपको मिल जाएगा इस type का जो modeling करता है, इस model के ओपर यह बहुत ही suit करता है, आप चाहे तो इस PhD को आप use भी कर सकते है यह fully high resolution and realistic में आपको मिल जाएगा आपको यहाँ पर मिल जाएगा 4 brushes, यह brushes high quality brushes है, यह awesome brushes है, आपको देखने को मिल जाएगा तो चलिए देखते हैं इस brush का type क्या है, brush install करने के लिए just आपको यहाँ पर brush tool select करने ला और इसके बाद आपको document care करना यहाँ पर में आ गया, इसके बाद right click करना और यहाँ पर setting icon के उपर click कर देना, इसके बाद import brush के उपर click कर देना इसके बाद आपको brush जहाँ पर है, वहाँ पर चल जाओ और आपको brush select कर दो, यह है पहले brush, yes, load कर दिया, load करने के बाद यहाँ पर यह आ गया, देखते हैं यह brush यहाँ पर import हो गया, यहाँ पर 3 brush है, 4, यहाँ पर 4 brushes है, यह देख लिजिए, here again, ठीक है, यह brush की type है, ठीक है यह fully high resolution and realistic image here है, ठीक है, यह realistic here है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह realistic here है, यह brushes की, यह brushes आपको fully free में मिल जाएगा, एडिटर बलाल YouTube चैनल में, इसके बाद और एक देखते है, brush, यह brush में देखते है, यह brush में देखते है, just यहाँ पर install हो गया, इसके बाद आपको brush select करना select करने के बाद आपको यहाँ पर just press कर देना, जिस color में आप चाहिए, इस color को यहाँ पर select कर लिजिए, ठीक है, मैं चाहता हूँ, इस type का एक color just यहाँ पर press कर देना, देख लिजिए, यह fully high resolution में, different color में आपको यह fully मिल जाएगा, just one click में, ठीक है, तो इस type का एक brush hair create कर लेत हो, देख लिजिए, यह black color में ही अच्छा लगएगा, तो इसलिए मैं black color यह पर देख लिजिए, यह fully PNG, आपको मिल जाएगा चाहिए, नियो बैग, layer create करना, layer create करने की बात यहाँ पर click कर देना, इसके बाद मैं और एक brush देखता हूँ, यह same, देख लिजिए, यह fully realistic brush है, आप चाहिए तो इस brush को ही use कर सकते है, यह 4 brush आपको मिल जाएगा, यह तिसरी brush देखते है, यहाँ पर, यह brush, ठीक है, तो H1, hair 1, देख लिजिए, यह brush है, इसके बाद और एक, इसके बाद यह short hair के लिए, यह short hair के लिए, आपको यह मिल जाएगा, वासा, यह आपको fully realistic दे technok मिल जाएगा, यह बहुत ही अच्छा लगता है, आप जिस बाद उन्हें use करना चाता है, तो use कर सकते है, वाँ, यह बहुत ही helpful होगा आपके लिए, यह बहुत ही realistic hair, PNG में आप कनबाट कर सकते है, PhD में आप कनबाट कर सकते है, आज के वीडियो इतने है, इस वीडियो आ आपको पसंद आये तो जरूर लाइक कर देना, आप मेरे चनल के उपर नहीं महमान हो, तो जरूर सब्सक्राब कर लेना